लॉकडाउन का समय चल रहा है और सारी मिठाई की दुकानें बंद है। अगर आपको कुछ मीठा खाने का मन करे तो आप घर पे अवेलेबल होने वाले बेसिक इंग्रेडिएंट से बना सकते हैं मैंगो मलाई पेड़ा। ये पेड़ा बनाने के लिए आपको कंडेंस मिल्क, मावा, मिल्क पाउडर ऐसी सारी चीज़ों की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाना है। हमें लगेगा 1 लीटर फुल फैट मिल्क। हमें इसे मीडियम फ्लेम पे बॉईल करते रहना है और बीच-बीच में स्टर करते रहना है। बर्तन के साइड में जो मलाई फॉर्म हो रही है उसे हमें स्क्रेप करके अच्छे से दूध में मिला लेना है। हमें थिक बॉटम वाला बर्तन ही यूज़ करना है और जो बर्तन है वो थोड़ा वाइड ही होना चाहिए, इसके वजह से ये इवॉपरेशन का जो प्रोसेस है वो जल्दी हो जाएगा। 10 मिनट बाद दूध काफ़ी क्रीमी हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे हाफ कप चीनी। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और चीनी को अच्छे से डिसॉल्व होने देंगे। हमने 1 लीटर दूध में से पहले ही थोड़ा दूध साइड में निकाल लिया था। नॉर्मली टेम्परेचर होना चाहिए दूध का। इसमें हम 1 टेबलस्पून कॉर्नफ्लावर डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें बिल्कुल भी लम्स फॉर्म नहीं होने चाहिए। अगर आपके पास कॉर्नफ्लावर नहीं है तो आप इसमें 1 टेबलस्पून कस्टर्ड पाउडर भी डाल सकते हो, लेकिन फिर उसको थोड़ा सा उसका फ्लेवर और कलर आ जाएगा। कॉर्नफ्लावर की वजह से दूध गाढ़ा होगा। नेक्स्ट हम लेंगे 2 से 3 टेबलस्पून पानी। उसमें 2 से 3 पिंच नींबू के फूल या फिर साइट्रिक एसिड डालेंगे, थोड़ा सा क्रश कर कर। इसके वजह से वो मलाईदार टेक्सचर फॉर्म होगा। इसे हमें अच्छे से डिज़ोल्व कर लेना है। 10-12 मिनट बाद आप देख सकते हो कि दूध कितना रिड्यूस हो गया है, काफ़ी गाढ़ा और क्रीमी हो गया है। हमने जो दूध और कॉर्नफ्लावर का मिक्सचर बनाया है इसे अब हम इसमें डाल देंगे। हमें इसे अच्छे से स्टर करना है और ध्यान में रखना है कि इसमें कोई भी लम्स फॉर्म ना हो। अब देख सकोगे कि कुछ मिनट के बाद ये दूध हमारा और भी क्रीमी और थिक हो गया है कॉर्नफ्लावर के मिक्सचर के वजह से। हमें एक थिक बॉटम वाले बर्तन में 2 टेबलस्पून शुगर लेना है और इसमें हम हमारे फाइनली चॉप मैंगो के पीसेस डालेंगे। मैंगो पल्प बनाने का प्रोसीजर क्विक करने के लिए आप चाहो तो इसमें पाउडर शुगर भी डाल सकते हो। अगर आपके पास आम अवेलेबल नहीं है तो फिर आप इसमें आमरस भी यूज़ कर सकते हो। आप अलग फ्लेवर वाला पेड़ा भी बना सकते हो, केसर हो, इलायची हो। बीच बीच में हमें दूध को स्टर करते रहना है। आप देख सकते हो कितना थिक हो गया है, इसकी क्वांटिटी ऑलमोस्ट हाफ में रिड्यूस हो गई है। इसे अच्छे से बॉईल आने पर हम इसमें हमारा जो साइट्रिक एसिड या फिर नींबू का फूल और पानी का जो मिक्सचर है वो इसमें हम डाल देंगे। ये मिक्सचर डालने की वजह से हमें पेड़ा का एक ऐसा दानेदार मलाईदार टेक्सचर मिलेगा। हमें इसे अच्छे से स्टर करते रहना है। 2-3 मिनट बाद आप देख सकोगे कि इसको काफ़ी ऐसा क्रम्बली टेक्सचर आएगा। देख सकते हो कि इसको कैसे परफेक्ट मलाई पेड़ा वाला टेक्सचर आ गया है, पर अभी भी इसमें थोड़ा सा लिक्विड कंटेंट है तो हमें इसे और थोड़ा बॉईल करना पड़ेगा। आपको लग रहा होगा ये प्रोसीजर कितना टाइम कंज्यूमिंग है, इससे अच्छा तो हम रेडीमेड पेड़ा खरीद ले। ट्रस्ट मी, आप जो भी एफर्ट्स डाल रहे हो टोटली वर्थ it है। पेड़ा काफ़ी डिलीशियस बनेगा। प्लस आप ये घर पे बना रहे हो तो इसमें मिलावट और वो सब होने का कोई भी डर नहीं है। ये मिक्सचर काफ़ी थिक हो गया है। अब हम इसमें हमारा जो मैंगो पल्प बना है वो इसमें डाल देंगे।
ये पेड़ा बनाने के प्रोसीजर को क्विक करने के लिए जनरली हम इसमें रेडीमेड मावा या फिर खोया डालते हैं, कंडेंस मिल्क डालते हैं, मिल्क पाउडर डालते हैं। ये सारी चीज़ें हमेशा अवेलेबल होती ही है, ऐसा नहीं है। प्लस इससे कॉस्ट ऑफ प्रिपरेशन भी बढ़ता है। अभी तो लॉकडाउन चल रहा है तो मावा, कंडेंस मिल्क ये सारी चीज़ें मिलना बहुत मुश्किल है। तो थोड़ा सा पेशेंस रखिए, थोड़े से एफर्ट्स डालिए। अब देख सकते हो कि मिक्सचर कितना थिक हो गया है, लिक्विड कंटेंट्स ऑलमोस्ट इवॉपरेट हो गए हैं। अब चाहो तो इसमें थोड़ा सा ड्राई फ्रूट का पाउडर भी डाल सकते हो। इसकी कंसिस्टेंसी काफ़ी थिक हो गई है और ये बर्तन के साइड्स में स्टिक भी नहीं हो रहा। तो अब हम गैस का स्विच ऑफ कर देंगे और इसे थोड़ा सा कूल डाउन होने देंगे। कूल डाउन होने पर हम इसमें डालेंगे 1 टेबलस्पून इलायची पाउडर। ठंडा होने के बाद ही इसमें आप इलायची पाउडर डालिए तो इसका फ्लेवर और अरोमा जो है वो काफ़ी अच्छा आएगा। जल्दी से कूल डाउन होने के लिए मैंने घी ग्रीस्ड प्लेट में इसे ट्रांसफ़र करके स्प्रेड आउट कर लिया है। इसे थोड़ा सा कूल डाउन होने के लिए छोड़ देंगे। आप चाहो तो इसे थोड़ी देर के लिए रेफ्रिजरेट भी कर सकते हो। मिक्सचर ठंडा हो गया है, हम हाथ में घी अप्लाई कर लेंगे और फिर पेड़ा बनाएंगे। ये जितना ठंडा मिक्सचर होगा उतना इजीली आप पेड़ा बना सकोगे। आप चाहो तो इसे अलग शेप भी दे सकते हो, बर्फ़ी का शेप दे सकते हो या फिर इसे फज के तौर पर भी आप इसे खा सकते हो। तो देखा आपने, घर पे अवेलेबल होने वाले बेसिक इंग्रेडिएंट से हमने मलाईदार मैंगो पेड़े बनाए हैं। मार्केट में मिलने वाले पेड़े से ये काफ़ी बेहतर है। 1 लीटर दूध से हमने ऑलमोस्ट 300 ग्राम पेड़े बनाए हैं। 15 से 16 जंबो पेड़े बने हैं इससे। आप इसे एक बार तो बनाकर देखिए, फिर आप मिठाई की दुकान से इसे खरीदना भूल जाओगे। तो इस आम के सीज़न में इसे ज़रूर बनाइए, एंजॉय कीजिए और आपका comment सेक्शन में फीडबैक दीजिए। अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। नोटिफिकेशन बेल आइकन को हिट करें।